नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि iraz shampoo का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, iraz shampoo को कैसे लगाना चाहिए और iraz shampoo की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि iraz shampoo को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। iraz shampoo एक एंटीफंगल दवा है। iraz shampoo का उपयोग सिर की त्वचा में डैंड्रफ को ठीक करने के लिए और डैंड्रफ को होने से रोकने के लिए iraz shampoo का उपयोग किया जाता है। डैंड्रफ की समस्या होने पर सिर की त्वचा से सफेद रंग की सूखी पपड़ी उतरने लगती है और डैंड्रफ की वजह से बाल कमजोर होकर गिरने लगते हैं। इसके अलावा सेबोरिक डर्मेटाइटिस होने पर भी iraz shampoo का उपयोग किया जाता है। सेबोरिक डर्मेटाइटिस डैंड्रफ का ही एक गंभीर रूप है। सेबोरिक डर्मेटाइटिस होने पर त्वचा से सफेद रंग की सूखी पपड़ी बहुत ज्यादा गंभीर रूप से गिरने लगती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि iraz shampoo को कैसे लगाना रिकमेंडेड होता है। iraz shampoo को लगाने से पहले आपको अपने बालों और सिर की त्वचा को पानी से अच्छी तरह से भिगो लेना चाहिए। उसके बाद थोड़ी सी मात्रा में iraz shampoo को लेकर सिर की त्वचा में अच्छी तरह से लगाना चाहिए और हल्के हाथ से मसाज करनी चाहिए। और iraz shampoo के झाग बनने के बाद iraz shampoo को तीन मिनट से लेकर पाँच मिनट तक सिर में लगाकर छोड़ देना चाहिए और उसके बाद iraz shampoo को पानी की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। डैंड्रफ को ठीक करने के लिए डॉक्टर शुरुआत में पहले आठ सप्ताह तक iraz shampoo को सप्ताह में दो बार लगाने की सलाह दे सकते हैं। iraz shampoo को बंद करने के बाद डैंड्रफ की समस्या दोबारा हो सकती है, इसलिए डैंड्रफ की समस्या को दोबारा से होने से रोकने के लिए डॉक्टर आठ सप्ताह बाद iraz shampoo को दो सप्ताह में एक बार लगाने की सलाह दे सकते हैं। और यदि किसी व्यक्ति को डैंड्रफ की समस्या बहुत ज्यादा गंभीर है तो ऐसे व्यक्तियों को डॉक्टर iraz shampoo को सप्ताह में एक बार भी लगाने की सलाह दे सकते हैं। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में iraz shampoo की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में iraz shampoo की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे बालों में सूखापन होना, बालों का पतला होना, बालों की चमक कम होना या बालों का रंग फीका पड़ना, बालों का गिरना, त्वचा में जलन, खुजली और लालपन आदि side effects iraz shampoo की वजह से हो सकते हैं। ये साइड इफेक्ट्स सभी व्यक्तियों में नहीं होते हैं, केवल कुछ परसेंट व्यक्तियों में ही ये side effects iraz shampoo की वजह से नोटिस किए गए हैं। यदि किसी व्यक्ति को iraz shampoo को लगाने के बाद सिर में बहुत ज्यादा जलन, खुजली, त्वचा का लाल होना, मुंह, गले, होठों या त्वचा पर सूजन होती है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण एलर्जिक रिएक्शन के हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि iraz shampoo को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। यदि आपके सिर में कोई चोट लगी हुई है या आपके सिर में कोई घाव है तो आपको iraz shampoo को नहीं लगाना चाहिए और iraz shampoo को केवल सिर की त्वचा पर ही लगाना रिकमेंडेड है। 12 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए iraz shampoo को लगाना रिकमेंडेड नहीं है। iraz shampoo को आँख, नाक और मुंह के किनारों के पास लगाना रिकमेंडेड नहीं होता है। यदि गलती से iraz shampoo आंख, नाक या मुंह में चला जाता है तो आपको iraz shampoo को तुरंत ही पानी की मदद से धो लेना चाहिए। बालों में ज्यादा केमिकल से भरपूर हेयर कलर का इस्तेमाल करने की वजह से भी डैंड्रफ की समस्या हो सकती है, इसलिए ज्यादा केमिकल से युक्त हेयर कलर का उपयोग न करें। बालों में बहुत ज्यादा तेल लगाने की वजह से और बालों में बहुत ही कम तेल लगाने की वजह से और बालों की नियमित रूप से सफाई न करने की वजह से सिर में डैंड्रफ होने का जोखिम अधिक हो जाता है, इसलिए आपको बालों की नियमित रूप से सफाई करनी चाहिए। वैसे iraz shampoo प्रेग्नेंट महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी iraz shampoo को लगाना सुरक्षित है, इसलिए डॉक्टर जरूरत पड़ने पर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को iraz shampoo को लगाने की सलाह दे सकता है। अगर किसी व्यक्ति को iraz shampoo या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को iraz shampoo को नहीं लगाना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका iraz shampoo से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।